देवी देवताओं को फूल चढ़ाने की परंपरा बहुत ही पुरानी है। हर देवी देवता को अलग अलग फूल पसंद होते हैं। navratri का त्योहार देवी दुर्गा का है और इस त्योहार पर देवी दुर्गा के सभी 9 स्वरूपों की पूजा की जाती है। आज मैं आपकी वास्तु गुरु मान्या आपको बताऊंगी कि किस देवी को कौन से फूल चढ़ाने चाहिए। navratri में देवी दुर्गा के साथ साथ इन तीनों देवियों को भी खुश करने का उपाय जरूर करने चाहिए। खास तौर पर अगर आपको आर्थिक लाभ चाहिए तो देवी लक्ष्मी को खुश करने के लिए उनका प्रिय और चमत्कारी पुष्प उन्हें जरूर चढ़ाएं। देवी लक्ष्मी को कमल के साथ साथ गुड़हल का फूल भी जरूर चढ़ाएं। यह बहुत ही दिव्य फूल है। लाल रंग का गुड़हल चढ़ाने से देवी लक्ष्मी खुश हो जाती हैं। अगर आपको पैसों की हानि हुई है तो उसकी भरपाई का रास्ता भी आपको मिलेगा। साथ में नौकरी में प्रमोशन और बिजनेस में नए अवसर पाने के लिए भी इस उपाय को आप जरूर कर सकते हैं। navratri में आप रोज सूर्य को जल जरूर चढ़ाएं और गुड़हल के फूल को भी जो है जरूर चढ़ाएं। दरअसल पितृदोष होने पर कुंडली में सूर्य कमजोर हो जाता है। ऐसे में सूर्य को मजबूत बनाने के लिए भी इस उपाय को करना बहुत ही जरूरी है। आप अपनी तिजोरी में कपूर के साथ गुड़हल का फूल भी रख सकते हैं, तो इससे भी देवी जो है लक्ष्मी, जो लक्ष्मी देवी हैं, वह अट्रैक्ट होती हैं। आपको बता दें कि कपूर और गुड़हल नेगेटिव एनर्जी को पॉजिटिव एनर्जी में बदल देता है। ऐसे में अगर किसी रीजन से आपके पास पैसे नहीं टिक रहे हैं तो यह navratri में उपाय करने से इससे आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। तो है ना छोटा सा गुड़हल का उपाय और आपके कितने सारी परेशानियों को हल कर देगा। तो इन उपायों को ज़रूर करिए और साथ में हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपको यह कितना फ़ायदा दिया।